विजय तिलक में सबसे पहले बात होट सीट की करेंगे चित्रकूर्ट में दो विधान सभा सीटे हैं चित्रकूर्ट सदर और मानिकपूर विधान सभा सीट चित्रकूर्ट सदर यहां की होट सीट है वर्तवान में भारतिय जनता पाटी का कबजा है लेकिन हॉट सीट पर विजय तिलक को लेकर क्या लोगों की तैयारी है साथी साथ इस बार क्या बड़े मुद्दे है हॉट सीट पर ये भी हमने जाना आपको दिखाते हैं ये बुंदेलों की धरती है ये क्रांती वीरों की धरती है जहां से होकर गुजरता है सत्ता का गलियारा और हमारा कारवा भी इसी गलियारे में पहुचा था विजय तिलक की यात्रा लेकर आप पहुचे हैं चित्रकूट और जानेंगे कि यहां पर लोगों का क्या है सियासी मिजास साथी साथ राज तिलक की क्या हो रही है चित्रकूट में तैयारी ये भी समझेंगे तो चलिए मेरे साथ चित्रकूट धार्मिक और राजनेतिक तौर पर सूबे के पटल पर अपनी धमक रखता है दो विधान सबा सीटों वाले चित्रकूट में भाजपा का दबदबा रहा है तो वही सबकी नजर चित्रकूट सदर सीट पर ठिकी हुई है चित्रकूट सदर सीट का सियासी तिहास 2012 में सदर सीट पर सपा का कबजा रहा 2017 में सदर सीट पर खिला कमल 2017 में चंद्रिका प्रसाद उपाध्याय विधायक बने चित्रकूट सदर सीट पर एक बार फिर से भाजपा अपनी जीत का दावा कर रही है यहाँ पर उपलब्धी के तौर पर हमारे चित्रकूट में जो बहुत बड़ी उपलब्धियां हुई है निर्मार यहाँ पर पूरा होता दिखाई पड़ रहा है आज भरत कूप में हम जब जाते हैं तो हमको लगता है कि हमारा चित्रकूट बड़ल लहा है निर्मार में अभी समय लगे का पूरा होने में तब तक सरकार ये रहेगी या बदल जाएगी क्या लग रहेगी और सरकार हमारी फिर से आने वाली है और यह तो चुकि चुनाओ की आचार संगता लग गई नहीं तो एक्सप्रस बेका सुभारा में भी अभी हो जाता एक तरफ भाजपा अपनी जीत के दावे कर रही है तो वहीं सपा भी अपनी जीत का दावा करती दिखाई दे रही है अब देखना दिलचस्प होगा कि आखिर किस पार्टी के बादे पर जनता करती है भरोसा और बाइस में चुत्रकूट से किसका होता है विज़त लग ABP गंगा के लिए चुत्रकूट से जया मिश्रा के साथ ब्योरो रिपोर्ट